हेलो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Realme Narjo 60 Pro 5G मॉइल में इन डिस्प्ले फिंगर्पिंट लॉग कैसे लगा जाता है तो इसके लिए आपको करना क्या होगा आप अपने मॉइल की दोस्तों सेटिंग ओपिन कर लीजिए मॉइल की सेटिंग ओपिन होने के बाद पासवर्ड सेक्यूरिटी के ओप्सन पर क्लिक करेंगे fingerprint पर click करेंगे और यहाँ पर continue का option आएगा इस पर click करेंगे अब यहाँ पर दिखें numeric, alphanumeric pattern जिसके साथ आप fingerprint लगाना चाहते हैं उस पर आप click करेंगे उसके बाद यहाँ पर second चलेंगे उसके बाद continue का option open हो जाएगा तो इस पर आपको click करना है जो भी pattern आप डालना जाते हो डाल दीजे दुबारा से re-enter आपको करना है re-enter करने के बाद यहाँ पर fingerprint sensor मांग रहा है तो आपको जल्दी जल्दी से इसको scan करवा लेना है तो मैं scan करवा लेता हूँ तो friends मैंने जो है fingerprint scan करवा लिया है उसके बाद done के option पर click करेंगे बस आपके मौन में successfully in display fingerprint log लग जो है जैसा कि friends आप देख पारे हो